हाँ जी, आज के आपके current affairs 14 November 2022 के सबसे पहला करंट अफेयर है मैटर के बारे में। अब ये मैटर क्या क्या है, ये क्या चीज़ है, ये वो वाला मैटर नहीं है जो हम साइंस में पढ़ते हैं, ठीक है। मैटर का अपने आप में मतलब है ये ना एक नया कोलैबोरेशन सिस्टम बनाया गया है। आपकी सारी टेक कंपनीज जो हैं, जैसे एप्पल होगी, गूगल हो गया, सैमसंग हो गया, अमेजोन हो गया, और ऐसी 500 से ज़्यादा कंपनीज, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट 500 है, ओवर 300, नीचे जाके 500 भी लिखा हुआ है, ठीक है, 550 कंपनीज, ठीक है। तो ये जो है मैटर क्या है, मेनली ये चीज़ है। देखो अभी हम अगर देखते हैं जो आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये आपकी डेली लाइफ का हिस्सा बनती जा रही है। जो हम अगला इंटरनेट का रेवोल्यूशन, जिस चीज़ के लिए हम 5G की बात करते हैं, वो उस रेवोल्यूशन का नाम ही इंटरनेट ऑफ थिंग्स है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स या शॉर्ट में जिसे आईओटी कहते हैं। इंटरनेट ऑफ थिंग्स का मतलब होता है जहां पे आपकी लाइफ की हर चीज खुद फैसले ले पाएगी, आपकी हैबिट्स को स्टडी कर पाएगी और उसके मुताबिक अडेप्ट कर पाएगी, ये सारी चीजें। जैसे कि आने वाले टाइम में धीरे धीरे अब स्मार्ट होम्स अभी भी अब भी बनते जा रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। स्मार्ट होम्स का क्या मतलब है, जहां पे हर खोलने हैं आपको ऑब्वियसली उठ के जाने की जरूरत नहीं है, खुद अपने आप में बटन दबाओगे तो डोर ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपकी डेली रूटीन की उन्हें पूरी हैबिट होगी। उसका क्या मतलब है कि बेसिकली आपका सुबह कितने बजे उठते हो, उससे पहले अगर पानी गर्म करने की जरूरत है तो अपने आप गीजर ऑन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपके लिए कॉफ़ी तैयार हो जाएगी। आपकी कार धीरे धीरे, क्योंकि ऑटोनॉमस व्हीकल्स आ रहे हैं, आपको ड्राइव करने की जरूरत नहीं होगी, उससे पहले ही पता होगा कौन सा रूट लेना है, ठीक है। तो हर चीज एक दूसरे से, सारी की सारी जितनी भी आपकी फिजिकल चीजें हैं, ये एक दूसरे से इंटरनेट के थ्रू इंटरेक्ट कर पाएंगे। अब इन सारी चीजों में प्रॉब्लम क्या आ रही थी, वो ये था कि सारी कंपनीज अपने अपने प्रोडक्ट्स बना रही थी जो आपस में कंपैटिबल नहीं है। जैसे कि अगर अमेजॉन ने जैसे अलेक्सा बनाया था जो उनका असिस्टेंट है, और अगर लेट्स सपोज आपने सैमसंग के स्पीकर खरीदे हैं, ठीक है, और आप चाहते हो अलेक्सा के थ्रू कमांड सैमसंग के स्पीकर को चली जाए कि हाँ सॉन्ग प्ले कर दो, तो ये कर पाना एक दूसरे के इकोसिस्टम में बहुत मुश्किल था। अब इसी चीज को आसान बनाते हुए कि इन सबके प्रोडक्ट्स एक दूसरे से भी कंपैटिबल हो जाएं और ज्यादा बेटर यूज हो जाए, एक कॉमन चीज बनाई गई है, वो है मैटर।
ठीक है, मैटर। अब ये जो मैटर है, मैटर एक सिंगल स्टैंडर्ड बनाया गया है जहाँ पे सारी की सारी स्मार्ट होम डिवाइसेस एक दूसरे से सीमलेसली कनेक्ट की जाएगी। मतलब उस प्रोडक्ट का जो नाम रखा गया है वो है मैटर। अपने आप में ये कोई अलग से प्रोडक्ट खरीदना नहीं पड़ेगा, बस ये एक कनेक्ट स्मार्ट होम स्टैंडर्ड, ठीक है। तो इस चीज को एक जो नाम दिया गया है वो है मैटर। यहाँ पे अब ये सारी डिवाइसेस अगर एक दूसरे से बात कर पाएँगी तो लेट्स सपोज अगर आपने किसी कोई चीज सैमसंग की खरीदी है, कोई चीज एप्पल की खरीदी है, कोई चीज गूगल की खरीदी है, और अमेजॉन या फर्दर और बाकी कंपनीज जो इसके साथ जुड़ती जाएँगी, कोई भी कंपनी इसके साथ जुड़ेगी वो अपना प्रोडक्ट मैटर के साथ अगर लिंक कर देगी तो वो सारे के सारे एक दूसरे से ये प्रोडक्ट्स भी बात कर पाएँगे, जिसके कारण आप मतलब जिस मर्जी कंपनी का प्रोडक्ट खरीदना चाहो आप खरीद पाओ, ठीक है। तो एक तरह से ये पोटेंशियल इंक्रीज कर रहा है कि एक कस्टमर सिर्फ एक ही कंपनी से बाउंड नहीं रहेगा, उसे जिस मर्जी कंपनी का जो मर्जी प्रोडक्ट पसंद आया वो अब खरीद पाएगा, ठीक है, और उसे अपने होम के उसमें जोड़ पाएगा। तो ये एक ओपन सोर्स टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, इसी कारण आने वाले स्टार्टअप्स भी अपने आप को जोड़ पाएँगे इससे, ठीक है। तो और भी कोई भी जिसे भी इस चीज में पोटेंशियल दिखेगा वो सारे के सारे इसके अंदर जुड़ पाएँगे। क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीजें हैं, ठीक है, यही सारा का सारा करंट अफेयर है। सेकंड करंट अफेयर आपकी जिसे रेफर किया जाता है बैड बैंक, उसके बारे है। बैड बैंक क्या होता है पहले मैं आपको ये बताता हूँ और फिर इंडिया के रिगार्डिंग बताता हूँ। देखो, बैड बैंक एक जनरल टर्मिनोलॉजी है जो रेफर की जाती है ऐसा एक स्पेसिफिक, आप ये कह लो कि सारे के सारे जितने भी देश के बैंक्स हैं उनके अंदर जितने भी ऐसे लोन्स हैं जिनकी रिकवरी फेल हो चुकी है, मतलब बैंक ने लोन दिया था पर वो अब लोन रिकवर नहीं हुआ है, वो लोन डूब चुका है। अब एक तरह से वो एक लॉस्ट एसेट है ना, क्योंकि देखो ओरिजिनली बैंक लोन दिया, इस लोन के बदले मुझे एक तो यही अमाउंट वापस भी आ जाएगा, प्लस परसेंटेज इनकम भी, मतलब परसेंटेज में मैं कंपाउंड इंटरेस्ट रेट जो चार्ज कर रहा हूँ वो भी तो कमाई होगी बैंक की। पर अगर जिस कंपनी को ये लोन दिया था या जिस भी पर्सन को ये लोन दिया था वो लोन नहीं पे कर पाया। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या करोगे, मतलब देखो कई बारी कंपनीज को अनसिक्योर्ड लोन्स भी होते हैं। अनसिक्योर्ड लोन्स का मतलब है कि कोई भी फिजिकल एसेट उनसे गिरवी नहीं रखवाया जाता, बस उन्हें लोन जारी कर दिए जाते हैं उनकी वैल्यूएशन पे। पर कल वो कंपनी अगर डूब गई तो वैल्यूएशन बिल्कुल जीरो हो जाती है, पर उस कंपनी से कुछ रिकवर नहीं कर पाते तो ठीक है। जैसे विजय माल्या के केस में भी यही हुआ था कि ज़रूरी नहीं है कि पैसा रखना पड़ता है कंपनीज को, ये एक और भी चीज़ है कि बस वैल्यूएशन के ऊपर ही लोन रेज हो जाता है। लेट्स सपोज लोन दे दिया, लोन दे दिया, उसके बाद रिकवरी नहीं हुई, और ऐसे बहुत सारे लोन्स हैं जो बैंक के डूबते जा रहे हैं। अब अल्टीमेटली बैंक के पास पैसा तो लिमिटेड ही है ना, तो पैसा कहाँ से आएगा अगर बैंक ऐसे ही पैसा डुबाते जाएंगे? तो करते क्या है, ऐसे जो भी फील्ड एसेट्स होते हैं उन सबको एक सिंगल बैंक में जोड़ने का हमेशा प्रपोजल होता है, उसे बैड बैंक कहते हैं। बैड बैंक का क्या काम होता है, देखो बैंक को पूरा पैसा तो नहीं वापस मिल सकता जितना उन्होंने लोन में डुबा दिया है, पर ये जो बैड बैंक होता है ये कुछ पैसा देके, लेट्स सपोज ये लोन सौ करोड़ का लोन था, कोई एक होटल की प्रॉपर्टी थी उसे दिया था, होटल नहीं बना, होटल डूब गया, ये सौ करोड़ भी बर्बाद हो गया। बैंक क्या करेगा, इस बैड बैंक को अपना ये सौ करोड़ का जो लोन था, मतलब इनकी प्रॉपर्टी के ऊपर तो कब्जा कर ही लिया होगा ना, जितना मतलब उसी की सिक्योरिटी पे ही तो लोन मिला था, उसके ऊपर बैंक ने कब्जा कर लिया था, पर बैंक खुद थोड़ी होटल चला सकता है, ठीक है। तो बैंक क्या करता है, बैंक इन बैड बैंक से बात करते हैं कि देखो तुम हमसे ये प्रॉपर्टी ले लो, हमारे कुछ पैसे रिकवर हो जाए, ठीक है। बैड बैंक बोलेगा कि चलो मैं तुम्हें सौ करोड़ तो नहीं दे सकता, मैं तुम्हें अस्सी करोड़ दे देता हूँ। तो बैंक को लगेगा कि चलो कुछ तो रिकवर हो रहा है, बैंक ये ऑफर ले लेंगे और ये प्रॉपर्टी इन्हें दे देंगे। इससे क्या होगा, ये क्या होते हैं, बैड बैंक के अंदर एक और कंपोनेंट होता है जिसे कहते हैं एसेट रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है। ये क्या करते हैं, आप देखो इनके अंदर ना स्पेशलिस्ट होते हैं, जहां पे ये इस होटल, ये देखेंगे, इस प्रॉपर्टी को विजिट करेंगे कि अच्छा होटल की प्रॉपर्टी लोकेशन अच्छी है, थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर भी बना हुआ है, हम क्या करते हैं और इसके ऊपर पांच को करोड़ खर्च करते हैं, ये जो होटल का कॉम्प्लेक्स जितना बनाने वाला था सारा बना देते हैं, बनाने के बाद चला देते हैं। अब चलता हुआ होटल जो प्रॉपर फंक्शनिंग हो गया है, ठीक है, अच्छा खासा बड़ी प्रॉपर्टी, लग्जरी प्रॉपर्टी, तभी तो सौ करोड़ लग रहा होगा, तो पूरा होटल बन गया, चलना शुरू हो गया है, ठीक है, स्टाफ स्टूफ रख दिया, एक बारी चला दिया। फिर ये एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज क्या करती हैं, ये होटल चेन्स को अप्रोच करेंगी, ठीक है। लेट्स सपोज ताज को अप्रोच किया, ताज को बोला कि देखो आपको ये प्रॉपर्टी चाहिए, ताज को ऑब्वियसली खुद बनानी पड़ेगी तो उसे बहुत ज्यादा पैसा, लेबर सब कुछ खर्च करना पड़ेगा, उसे बनी बनाई चीज मिल रही है। वो कहेंगे कि हाँ हमने इस जगह पे अगर होटल खोलना था लेट्स सपोज, वो कहेंगे कि हाँ हमें चाहिए, वो कहेंगे हम आपको ये होटल दे देते हैं 120 करोड़ का।
ठीक है? तो अगर 120 करोड़ का ये आगे ताज को ये होटल बेच देंगे। इससे क्या होता है कि यानी कि इनके जो डूबे हुए एसेट हैं, जो बैंक तो रिकवर नहीं कर सकते, बैंक अपना थोड़ा बहुत पैसा रिकवर कर लेते हैं, बिज़नेस को दोबारा से खड़ा कर दो और फिर उसे आगे कहीं बेच दो, उससे पैसा कमा ठीक है तो बैड बैंक के अंदर पर ये सारे एसेट्स जो इनके पास होते हैं ना, जितना भी प्रॉपर्टी सब कुछ होता है, वो सब ऐसे होते हैं जो लोन नहीं पे कर पाए, वो सारे के सारे इनके पास होते हैं। अब इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई हुई है, जहाँ पे एसेट्स बहुत ज़्यादा डूबे हुए हैं और इसके कारण बैंक्स की फाइनेंसेस बहुत खराब हुए हुए हैं इंडिया। सरकार इस चीज़ को सॉल्व करने की बहुत सालों से कोशिश कर रही है, पर अभी तक कोई इसका सोल्यूशन नहीं निकल रहा। लास्ट बजट में एक पुश दिया गया था दो कंपनीज़ बना के, ये सरकारी कंपनीज़ हैं, national asset reconstruction company limited, मतलब प्योरली सरकारी नहीं है, India debt resolution company limited. ये दो कंपनीज़ जो हैं, इनका मेन काम जो है वो यही है, एक एसेट रिकंस्ट्रक्ट करेगी और दूसरी डेट रेजोल्यूशन को सॉल्व करने में मदद करेगी। ठीक है, तो हाँ, basically Indian debt resolution company asset reconstruction के अंदर हमने सारे बुरे जितने भी डूबे हुए लोन है वो इस कंपनी में रखने हैं। ये यहाँ पे क्वेश्चन बनना चाहिए था। डेट रेजोल्यूशन कंपनी जो है ये इन एसेट्स को मैनेज करेगी, उसके बाद मतलब ये रिकंस्ट्रक्ट करेंगे, डूबे हुए एसेट्स को दोबारा से बनाएँगे, ठीक है, उन्हें वर्किंग में लेके आएँगे। डेट रेजोल्यूशन कंपनी जो है वो आगे उन्हें बेचेगी, ठीक है, टर्न अराउंड एक्सपर्ट्स लेके आएगी ताकि उन्हें एक प्रॉफिट में ला सके और उसके बाद उन्हें फाइनली बेचा जा सके, ठीक है, और बैंक्स के लोन रिकवर हो सके और सरकार भी, सॉरी, हाँ, सरकार की ये जो सिरदर्दी बनी हुई है आपके जितने भी बैड लोन्स वो भी सिर, सरकार के सिर के ऊपर से खत्म हो। अब देखो कोई नहीं है, पर इंडिया के अंदर ना अभी तक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कामयाब नहीं हो पाई है। उसका कारण ये है कि हमारा पेपर वर्क सही नहीं बैठता, हमारे बैंक्स जो हैं वो घाटे में प्रॉपर्टी बेचने को नहीं मानते, ठीक है, बहुत सारी प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे इसी कारण गवर्नमेंट को पुश देना पड़ रहा है कि हम बैठे हैं दो तुम। इसी कारण इवन जो आपके एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं उन्हें गारंटी देने के लिए कि देखो आपका रिटर्न आएगा, आप लो, सरकार ने अपनी खुद की गारंटी भी ऑफर की तीस हजार, मतलब तीस हजार छह सौ करोड़ रुपया सिक्योरिटी रखा है कि अगर किसी का नुकसान होता है इसके कारण वो सरकार पे कर देगी, मैक्सिमम टोटल करके, मतलब सबका अलग अलग नुकसान है, ऐसे नहीं एक पर्सन का तीस हजार।
टोटल करके सरकार ने तीस हज़ार छह सौ करोड़ रखे हुए हैं कि अगर किसी को नुकसान फेस करना पड़ता है, ठीक है तो सरकार उसके लिए पे कर देगी। इसकी पाँच साल की वैलिडिटी है और इसे सरकार अब चलाने कुछ करे। बेसिकली न्यूज़ यही है कि ये बना तो दी थी आपके बजट के बाद, पर ये तब भी काम नहीं कर रही थी। तो अभी आपकी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर ने दोबारा से पुश दिया है कि इसे काम में लेके आओ जल्दी। इंडिया की ये प्रॉब्लम्स दूर करो, क्योंकि ऑब्वियसली आने वाले टाइम में फिर से रिसेशन के हिंट्स हैं और कंपनीज़ डूबेंगी, ठीक है, और लोन्स आपके नेगेटिव हो जाएँगे। तो उससे पहले हम चाहते हैं कि पुराने वाले थोड़े बहुत सॉल्व हो जाएँ, उससे पहले कि अगली प्रॉब्लम क्रिएट हो, हम पुरानी वाली चीज़ें सॉल्व कर सकें। तो ये सारा प्रोसेस मैंने यहाँ पर डिटेल में लिख दी है, इस सारी चीज़ को आपने यहाँ से पढ़ना अगला जो थर्ड करंट अफेयर है, वो है नेशनल हाईवे ओवरसाइट के बारे में। देखो जो आपकी ministry of road transport and highways है, ये एक प्रपोजल लेके आ रही है, दो प्रपोजल मतलब एक प्रपोजल में ही अभी विचार किया जा रहा है इसके ऊपर। इसी अगर आप हाईवेज देखते हो, पहले आपका लेट्स सपोज़ एक नया हाईवे बना दिया जाता है, ठीक है, एक बार हाईवे बना दिया गया, उसके बाद कुछ सालों बाद देखो सड़कें तो पहले ही इसके साथ जुड़ी होती हैं, पता ही है कहाँ से कहाँ से कौन से कौन से इनलेट और आउटलेट है, शहरों के बीच में से तो निकलती हैं। पर फिर कुछ साल बाद सोचा जाता है कि अच्छा यहाँ पे एक फ्लाईओवर बना दिया जाए, ठीक है, इसके नीचे से एक अंडरपास बना दिया जाए, ठीक है, फिर यहाँ पे भी एक फ्लाईओवर बना दिया जाए, इसके नीचे से अंडरपास बना दिया जाए। पर जब ये बाद में फ्लाईओवर या अंडरपास बन रहे होते हैं, देखो हाईवे पे गाड़ियाँ पहले ही बहुत तेजी से चल रही होती हैं, उसके बाद यहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, कहीं पे कोई खड्डा खोद देते हैं, कहीं पे कोई खड्डा खोद देते हैं, एक्सीडेंट के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है। अगर रात को कोई बहुत तेजी से हाई हाईवेज पे ड्राइव कर रहा है तो अपने आप ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है कि एक्सीडेंट बहुत ज्यादा हो सकते होते हैं। क्योंकि अगर तुम देखोगे जहां पे भी कंस्ट्रक्शन हो रही होती है हाईवेज पे, कहीं ना कहीं कोई ना कोई सामान पड़ा होता है, कहीं ना कहीं पे खड्डे खोदे पड़े होते हैं। हमारे यहाँ पे कौन सा कोई सेफ्टी प्रिकॉशन ले रहा होता है कि कहाँ पे मार्किंग करनी है, क्या करनी है, ठीक है। कंपनीज भी ऐसी चल रही हैं, बस रखी जा रही हैं सामान। तो इसके कारण जो हमारी मिनिस्ट्री है वो ये सोच रही है कि अब आने वाले टाइम में जब हम नेशनल हाईवेज को बनाने का सोचें, तभी हम डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंदर ही अंडरपासेस और फ्लाईओवर्स कहाँ बनाने हैं वो पहले ही कर दें, ठीक है, ताकि जब हाईवे बन रहा है फ्लाईओवर अंडरपास पहले ही तैयार हो जाए, ये बाद में करने की जरूरत ना पड़े, तभी आपके रोड जो हैं वो सेफ हो पाए, ठीक है। दूसरा, आपके पूरे हाईवेज को जगह जगह पे मॉनिटर करने के लिए ना सीसीटीवीज लगाने का प्रोविजन सोचा जा रहा है, ताकि सारे हाईवेज जो हैं, देखो हाईवेज के ऊपर ट्रैफिक हर चीज किस तरीके से मूव कर रहा है, क्या उसकी रेगुलेशन, वो हर चीज़ यहाँ पे हो सके। तो आपके नेशनल हाईवेज के ऊपर सीसीटीवी लगाने का प्रपोजल है कि हर चीज़ मॉनिटर की जा सकती है, ठीक है, इस तरीके से ये चीज़, ठीक है। तो ये सारा का सारा प्रपोजल है। नेक्स्ट है production linked incentive scheme for shipping containers. अब देखो ये सबसे पहले प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या है। देखो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ना one of the most successful scheme है, जहाँ पे हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को अब धीरे धीरे इंडिया में प्रमोट कर पा रहे हैं। अब ज्यादातर अगर आप देखोगे, जैसे एग्जांपल्स में बताता हूँ, एसी जो हो गए, आपके फ्रिज हो गए, ठीक है, उसके बाद अब धीरे धीरे जो आपके मोबाइल फोन्स हो गए, ये इंडिया के अंदर अब ज्यादातर इनके पीछे देखोगे ना, ये मेड इन इंडिया होने लग गए हैं। इसकी जो पीछे का क्रेडिट है वो सारा प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को जाता है। सरकार ये सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को इंसेंटिव्स दे रही है टैक्स के तौर पे और रिबेट्स के तौर पे कि तुम इंडिया के अंदर अपनी मैन्युफैक्चरिंग सेटअप करो, इंडिया के अंदर सामान बनाओ, इसके बदले तुम्हें टैक्स में छूट दी जाएगी और चीज़ों में छूट दी जाएगी। ऐसी सारी हम फैसिलिटीज ऑफर कर रहे हैं। इसके कारण दुनिया में बहुत सारी कंपनीज अपने मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वो इंडिया के अंदर लगा रही है। तो सरकार पर ये धीरे धीरे सारे सेक्टर्स में फैलाती जा रही है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। तो लेटेस्ट जो अब सरकार जिसके ऊपर अभी सोच रही है, अभी फाइनल स्कीम नहीं आई है, वो है शिपिंग कंटेनर्स। अब ये क्या है, देखो दुनिया में अगर आप सारा सामान देखोगे ना, शिप्स पे भेजा जाता है, पर शिप्स पे ऐसे रैंडमली सामान नहीं रखा जाता। शिप्स पे हमेशा कंटेनर के ऊपर कंटेनर पड़े होते हैं। अगर आप कभी भी कार्गो शिप्स देखोगे जो समुद्र में जा रही होते हैं, उन सबके ऊपर कार्गो इस तरीके से कंटेनर्स में होता है। अब हुआ क्या था, ये एक बहुत बड़ी चीज थी कोविड के टाइम पे ना, बहुत सारी चीजों की शॉर्टेज पड़ गई थी। जब कोविड हिट हुआ ना, उसके बाद दुनिया भर की इकोनॉमी में महँगाई का एक ये भी कारण था कि पीछे से सामान क्यों नहीं आ पा रहा, क्योंकि उन्हें मतलब सामान भरने के लिए कंटेनर खाली नहीं है। कंटेनर खाली होगा तब उसके अंदर सामान भरा जाएगा, ठीक है, तो कंटेनर ही नहीं मिल रहे। इसी के चलते हुए अब और अब जैसे रशिया यूक्रेन वॉर लगातार, चाइना की कभी लॉकडाउन लगा देते हैं, चाइना वाले अभी भी लॉकडाउन वहां पे चलते रहते हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम्स के कारण अभी भी कंटेनर्स की जो सप्लाई है पहले से बेटर हो गई है, पर अभी भी बहुत शॉर्टेज है। अब इस चीज की पर आगे फ्यूचर में कभी कोई प्रॉब्लम ना आए, इस चीज के लिए हम एक स्कीम ही लॉन्च कर रहे हैं कि हम कंटेनर्स मेड इन इंडिया बनाने शुरू कर लें और सारी दुनिया में हम अपने कंटेनर सप्लाई करना शुरू कर लें। ये भी एक बहुत बड़ा बिजनेस है। कंपनी स्पेसिफिकली यही काम करती हैं, दुनिया भर में ऐसी कंपनीज हैं जो और कुछ नहीं करती, वो सिर्फ कंटेनर बनाती हैं और दुनिया भर में रेंट पे देती हैं। कंटेनर रेंट पे हैं, खरीदे नहीं हुए कहीं उन्हें।
सिर्फ़ किराए पे होते हैं कि एक बार तुम्हारा सामान जा रहा है, एक बार का किराया इतना। ठीक है, वहाँ कंटेनर पहुँचा, वहाँ से किसी और ने किराए पे ले लिया तो किराए पे चलते हैं ये सारे कंटेनर। तो इस तरीके से हम भी चाहते हैं इंडिया के अंदर भी ऐसे बहुत सारी आपके कंपनीज़ इमर्ज हों जो बड़े स्केल पे कंटेनर बनाने शुरू करें और आगे सेल करना शुरू करें। ठीक है तो इस तरीके से हम भी दुनिया में फिर काफ़ी बड़ी कमांड रख जाएँगे इस चीज़ की। अगला जो आपका करंट अफेयर है वो है आपके कंबोडिया के अंदर जो एक टेंपल है, विष्णु जी का टेंपल है, ठीक है, अंगोर वट करके। अंगोर वट का मतलब ही सिटी ऑफ़ टेम्पल्स है, ये बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है 162 है पूरी दुनिया का, ठीक है। देखो ये ना एक कल्चरल मिक्स है क्योंकि इसके अंदर बुद्धिस्ट टेम्पल्स भी हैं, विष्णु टेंपल सबसे मेन टेंपल वो था, क्योंकि ये कंबोडिया के अंदर एक सिग्निफिकेंस ये भी दिखाता है कि हिंदू कल्चर कंबोडिया तक कैसे पहुँचा, ठीक है। तो हमारे कल्चरल इन्फ्लुएंस सारे South East Asia, Cambodia, Vietnam हर जगह फैला हुआ था, तो यहाँ पे उसके कारण भी ये भी दिखता है, ठीक है। बाद में क्योंकि वहाँ पे बुद्धिस्ट भी थे तो बुद्धिस्ट टेम्पल्स भी इसी के अंदर बनाए, तो एक तरह से ये भी दिखाई देता है कि उस जमाने में लोग कैसे सैनर्जी के साथ रह पाते थे, यानी कि एक दूसरे के साथ मिलजुल के एक ही जगह वर्शिप कर पाते थे, क्योंकि बुद्धिस्ट हिंदूज एक ही टेंपल एक ही जगह पे वर्शिप कर रहे हैं, तो आपस में वो लड़ झगड़ नहीं रहे थे इन जगहों को लेके, ठीक है। एक बारी के लिए अंगोरवट इसलिए भी दुनिया में बहुत हैरानी वाली चीज मानी जाती है। देखो ये टेंपल ना गुम हो गया था एक बारी, गुम इस सेंस में हो गया था कि एक बारी जंगल में घूमते घूमते किसी को एक बहुत बड़ी वीरान पड़ी हुई ये बिल्डिंग के तौर पे दिखा, किसी को उससे पहले याद ही नहीं रहा था, मतलब कंबोडिया में किसी को पता ही नहीं था कि ऐसे कोई टेंपल किसी जमाने में एग्जिस्ट किए हैं, ठीक है। मतलब इन अंगोर वट के आसपास कभी किसी जमाने में विलेज सब कुछ बसा हुआ था, पर जब यहाँ पे इन्वेजन्स हुई, लोग यहाँ से शहर खाली करके भाग गए, यहाँ पे जंगल वापस उग गया सारा। <clears throat> ये अंगोर वट का सारा कॉम्प्लेक्स जंगल के बीच में ही समा गया था। बाद में किसी ने जंगल घूमते हुए इस जगह को दोबारा से ढूंढा और उसके बाद से इतनी पॉपुलर जगह है और one of the main attraction है इस जगह आपकी कंबोडिया की, ठीक है। तो इसकी अपने आप में अनोखी कहानी है ये सारी, ठीक है, क्लियर है। तो ये था ये वाला लेक्चर Current Affairs का। किसी को किसी में भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं।